मेरे चैनल पर आने वाले सभी दर्शकों श्रोताओं को मेरा सादर सप्रेम नमस्कार। इस बार पाँच छः दिन के बाद आपके पास आ रहा हूँ। लगातार प्रवास में रहने के कारण बचपन से जिन कामों के लिए मैं लगा हूँ, उन्हीं में से आज एक नया मिशन मंदिरों को सेवा और संस्कार का, स्वरोजगार का, शिक्षा का एक्टिव सेंटर बनाना। और इसलिए ज़रूरी है कि पिछले सात आठ सौ सालों से जो चुनौतियाँ आ रही हैं समय समय पर उस समय के महापुरुषों ने उन चुनौतियों का जिस ढंग से मुकाबला किया है, उस कारण से ही हम कुछ बच गए हैं। लेकिन हमले बराबर वैसे ही हैं। उनके षड्यंत्र, जो उनके एजेंडाज हैं, उनके एजेंडे में जो भी षड्यंत्र है, जो भी भारत को तबाह करने के लिए, भारत को तोड़ने के लिए, भारत को ख़त्म करना है तो यहाँ का पुत्र समाज, हिंदू समाज को शिकार बनाना पड़ेगा, उस पर अटैक करना पड़ेगा, कहीं छल बल कपट से, लालच से, स्वार्थ से, कहीं संख्या बढ़ा करके, कहीं यहाँ के गद्दारों से मिलकर के इस देश को नुकसान पहुँचाने के लिए उनके षड्यंत्र लगातार चल रहे हैं। तो मंदिरों को एक्टिव सेंटर बनाने का मतलब यही है कि ऐसे एक करोड़ मंदिर हैं भाई, दस लाख मंदिर भी अगर एक्टिव सेंटर बन जाते हैं और जिस समाज के ऊपर जो चुनौतियाँ हैं, डर है, भय है, आतंक है, एक यथार्थ है, उसके अस्तित्व के आगे एक प्रश्न चिन्ह लगा हुआ है, ऐसे इन सब बातों का उत्तर दस लाख मंदिरों से जो शक्ति उठेगी, जो आवाज निकलेगी, जो आवाज गूंजेगी, पूरे का पूरा वातावरण, पूरे का पूरा विश्व फिर से गुंजायमान होगा और भारत पुनः से विश्व गुरु बनने के लिए उस ओर चल पड़ेगा। सरकार कोई भी होगी, समाज ठीक होगा तो सब चलेगा। आज लकली कुछ हद तक केंद्र की सरकार इन मामलों में सजग भी है, सतर्क भी है, लेकिन सारे काम वही क्यों करेंगे भाई? कुछ हम भी तो करें। उस दृष्टि से पूरे देश के अंदर मेरा भ्रमण हो रहा है, जा रहा हूँ। बाहर मेरे लिए रिकॉर्डिंग करना कहीं थोड़ा सा कठिन हो जाता है, फिर भी मैं कोशिश करूँगा कि मैं लगातार आपको महीने में पच्चीस छब्बीस दे रहा था तो बीस तो मैं कम से कम दूंगा। मेरे इस चैनल पर मैंने जो लक्ष्य रखा हुआ है, भारतीय स्वतंत्रता समर में, स्वतंत्रता संग्राम में 190 वर्ष का समय लिया है मैंने अभी ईस्ट इंडिया कंपनी के आने से लेकर ब्रिटिशर्स के जाने तक का समय। इस बीच में वो अनगिनत, अज्ञात, अल्पज्ञात, असंख्य ऐसे महान क्रांतिकारी भारत मां के सपूत जिन्होंने वास्तव में इस देश की आजादी के लिए अपना सर्वस्व निछावर किया, उनको इतिहास नहीं जानता। इतिहास में वो कहीं लाए नहीं गए, पढ़ाए नहीं गए। नेताजी सुभाष चंद्र के लिए जो सौदा हुआ वो भी आपको पता है। कांग्रेस को बनाया किसने था और कांग्रेस उस बीच में क्या कर रही थी जो वो बोलते हैं कि आज़ादी उन्होंने लेके दी और बिना खड़क बिना ढाल दे के दी। इससे बड़ा क्रूर मजाक और क्या हो सकता है। गांधी और नेहरू जिन्होंने एक लाठी नहीं खाई, वो कांग्रेस जो एक अंग्रेज ने शुरू की थी, वो कांग्रेस जो आज इटली की माँ बेटे के पास है। चलिए, आज का विषय मेरा केवल इतना ही है कि उन महान क्रांतिकारियों को स्मरण करने का काम मैं इस चैनल के माध्यम से कर रहा हूं। आज भी एक ऐसे बहुत ही अज्ञात, दूर दूर तक जिनका जिक्र कहीं नहीं सुनने पढ़ने को मिला, ऐसे विष्णु शरण दुबलिश, विष्णु शरण दुबलिश, ये नाम महान क्रांतिकारी, महान क्रांतिकारी, परंतु इनका नाम पहली बार सुना होगा। विष्णु शरण दुबलिश काला पानी भेजे गए, लेकिन उसके पहले देखें जरा, काकोरी ट्रेन लूट कांड के आरोपी श्री विष्णु शरण दुबलिश ने अपनी जवानी के 18 वर्ष जेलों में बिताए थे। उन्हें 6 वर्षों तक काला पानी अंडमान जेल में भी अमानवीय यातनाएं सहन करनी पड़ी थीं। मेरठ जनपद के मवाना कस्बे में अठारह सौ निन्यानवे, one eight nine nine में जन्मे दुबलिश जी 20 वर्ष की उम्र में स्वाधीनता संग्राम में कूद पड़े थे। उन्होंने 1919 में रोलोट एक्ट के विरोध में उत्तर भारत के प्रमुख शहर मेरठ के नौचंदी मेले में हड़ताल कराकर कांग्रेसी नेताओं पर अपना सिक्का जमा दिया था। उस समय मेरठ के अंग्रेज जिलाधीश अलेक्जेंडर ने क्या कहा था इसके बारे में? भाई ये युवा छात्र दुबलिश, इसको खतरनाक घोषित कर दिया। इंटेलिजेंस को और पुलिस वालों को बता दिया भाई इसकी, इस पर नजर रखो।
और आगे बढ़ते हैं तो 1920 में कांग्रेस के कलकत्ता अधिवेशन में जब लाला लाजपत राय ने युवकों को आह्वान किया था, क्या कि वे देशवासियों के खून से रंगी सरकार की सहायता से चलने वाले कॉलेजों को छोड़ दें, तो दुबलिश जी, विष्णु शरण दुबलिश जी ने कॉलेज छोड़ दिया। छोड़कर अपना जीवन देश की स्वाधीनता के लिए समर्पित करने का दृढ़ संकल्प ले लिया। 1921 में कार्तिक पूर्णिमा के गढ़ मुक्तेश्वर गंगा मेले में आयोजित कांग्रेस की विशाल सभा, वो पंडित मोतीलाल नेहरू की अध्यक्षता में हुई। उसमें मवाना तहसील को सत्याग्रह का केंद्र बनाने का निर्णय लिया गया। लेकिन यह निर्णय यहीं तक नहीं था इस दुबलिश के लिए। देखते ही देखते मवाना का कांग्रेस कार्यालय सत्याग्रह का भव्य केंद्र बन गया। सैकड़ों युवक वहां इकट्ठे होते और गांव को निकल पड़ते। गांव-गांव में जाकर के स्वाधीनता आंदोलन के प्रति जन जागृति देखकर अंग्रेज अधिकारी बौखला उठे। उन्होंने मवाना का कांग्रेस कार्यालय फौज की टुकड़ी से घेर लिया। 15 जनवरी 1922 को अंग्रेज अधिकारी ओवन के नेतृत्व में 500 गोरे सिपाहियों ने कांग्रेस कार्यालय पर छापा मारा और दुबलिश जी पर लाठियां बरसानी शुरू कर दी। विष्णु शरण दुबलिश, उनके शरीर को लहूलुहान देखकर मवाना की जनता भड़क उठी। बड़ी मुश्किल से हिंसा पर काबू पाया जा सका। उन पर मेरठ में मुकदमा चलाया गया और सवा वर्ष कठोर कारावास की सजा सुनाकर जेल भेज दिया गया। अभी शुरुआती दौर था। दुबलिश जी बरेली जिला में सजा काट रहे थे कि उस समय विख्यात क्रांतिकारी युवक काकोरी कांड में जिनका मेन नाम आया है, रामप्रसाद बिस्मिल, पंडित रामप्रसाद बिस्मिल के संपर्क में आए दुबलिश जी। दोनों ने जेल में स्वाधीनता के बारे में विचार विमर्श किया, विचार विनिमय हुआ उनके अंदर। श्री बिस्मिल उन्हें इस बात पर सहमत करने में सफल हो गए कि सशस्त्र क्रांति से ही आजादी पाई जा सकती है। <coughs> दुबलिश जी ने बताया था। क्या बताया था दुबलिश जी ने? सावरकर जी द्वारा लंदन में क्रांति की धूम मचाने और मदन लाल ढींगरा द्वारा लॉर्ड कर्जन वाइली की हत्या के बाद ब्रिटिश शासन के थर्रा जाने की घटना ने भी उन्हें प्रेरित किया। दुबलिश जी कह रहे हैं, क्या प्रेरित किया कि यह अंग्रेज हिंसा का मुकाबला हिंसा से किया जाना पर ही ये बाज आएंगे, ये संभाले जाएंगे, ये कंट्रोल होंगे, अन्यथा इनका आतंक बढ़ता जाएगा। जेल से रिहा होने के बाद दुबलिश जी ने क्रांतिकारी गतिविधियों में भाग लेना शुरू कर दिया। वे हिंदुस्तान रिपब्लिकन आर्मी के सदस्य बन गए। उनके मेरठ स्थित निवास स्थान पर अनेक बार चंद्रशेखर आजाद, रामप्रसाद बिस्मिल, राजेंद्र लाहिड़ी ऐसे बहुत क्रांतिकारी आते जाते रहते थे। 1925 में काकोरी रेलवे स्टेशन पर ट्रेन में ले जाया जा रहा सरकारी खजाना लूटा गया। उसके बारे में मैं बहुत एपिसोड दे चुका हूं, हर एक पात्र का अलग-अलग एपिसोड दे चुका हूं। वो जो लूटा गया था ये खजाना, जो रामप्रसाद बिस्मिल, राजेंद्र लाहिड़ी, रोशन सिंह, अशफाकुल्ला खान और मन्मथनाथ गुप्त ऐसे कुछ साथी थे, साथ-साथ दुबलिश जी भी उनके साथ थे और दुबलिश जी को भी सबके साथ गिरफ्तार कर लिया गया। चार क्रांतिकारियों को तो फांसी पर लटका दिया गया, दे चुका हूं मैं सबका एक एक का अलग अलग से। और शेष जो बचे थे उनको कारावास में सजाएं दी गई। दुबलिश जी को 10 वर्ष कठोर कारावास की सजा सुनाई गई। लेकिन बात यही नहीं रुकी। 1928 में वे नैनी नैनी जेल में बंद थे। जेल में भीषण झगड़ा हो गया, बलवा हो गया, आपस में ठीक ठाक हाथ पांव चलने लगे। तो इसकी सारी जिम्मेदारी दुबलिश जी के सिर गढ़ दी गई, मढ़ दी गई। ये दुबलिश जी का ही कारनामा है, उसी के कारण ये बाकी साथियों को इंस्टिगेट करते हैं और पुलिस वालों के ऊपर हाथ उठाया गया है। उन पर मुकदमा चलाया गया और आजीवन कारावास की सजा देकर काला पानी भेज दिया गया।
काला पानी भेज दिया गया। दुबलिश जी आगे जाकर के एक जगह लिखते हैं, बताते हैं कि अक्टूबर उन्नीस सौ उनतीस में मुझे काला पानी भेजा गया। मैं पढ़ चुका था कि अंडमान की इस ऐतिहासिक जेल में वीर सावरकर, भाई परमानंद, पृथ्वी सिंह आजाद, ऐसी अनेक हस्तियां, विभूतियां उस जेल में रही हैं। जेल में पहुंचते ही सबसे पहले उस कोठरी के दर्शनों को उत्सुक था जिसमें सावरकर जी को रखा गया था। एक दिन जब जेल बॉर्डर ने मुझे ये कोठी दिखाई तो वह नतमस्तक हुआ। उसके सामने खड़ा रहा। कुछ पुराने बॉर्डरों ने सावरकर बंधुओं के मार्मिक संस्मरण भी मुझे सुनाए। सावरकर एक नहीं, दोनों भाई, काला पानी, उसके कुछ मार्मिक उस समय के कुछ ऐसे इंसिडेंट्स मुझे सुनाए। पूरे आठ वर्षों तक दुबलिश जी अंडमान जेल में यातनाएं सहन करते रहे। सितंबर 1936 में उन्हें अंडमान से लाकर बनारस जेल में रखा गया और वहां से उन्हें मेरठ जेल में भेज दिया गया। नवंबर 1938 को उन्हें जेल से रिहा कर दिया गया। लेकिन उसके बाद भी क्विट इंडिया मूवमेंट के अंदर पूरी तरह से भाग लिया। उसमें भी वो फिर से सवा तीन वर्ष जेल में रहे। आजादी के बाद भी वो एक्टिव रहे। वो विधायक भी रहे, पार्लियामेंट में, पार्लियामेंट के मेंबर भी रहे, सांसद भी रहे। लेकिन वो एक ऐसे व्यक्ति थे जिन्होंने पार्लियामेंट के अंदर, संसद में उन्होंने ही सबसे पहले अंडमान जेल को, जिसमें अनेक क्रांतिकारी बंद रहे थे, राष्ट्रीय स्मारक घोषित किए जाने की मांग की थी। अब चूंकि कांग्रेस से कई कुछ लोगों ने यात्रा आरंभ की होगी, बहुत कम लोगों ने, और बाद में जब उनको लगा कि ये कांग्रेस के कारण और इस सत्याग्रह के कारण, चरखे और चकली के कारण आज़ादी नहीं मिलेगी, तो जो लोग दूसरी तरफ गरम दल में लाल बाल पाल के साथ ऐसे अनेक, एक नहीं हजारों महान क्रांतिकारी जिन्होंने इस देश की आज़ादी के लिए सब कुछ निछावर किया, ऐसे उन सब महान लोगों की श्रृंखला में, उन सारे महान लोगों की श्रृंखला में श्री दुबलिश जी Vishnu Sharan Dublish जी जेलों में रहे, काली पान, काला पानी में रहे, आने के बाद फिर से सवा तीन साल जेल में रहे। काला पानी की सजाएं तो क्या रही होंगी आपको पता है, बहुत बार बताया है। तो ऐसी सब दौर से गुजरने वाले, इनको भी इतिहास में नहीं पढ़ाया गया कि दुबलस जी का, ये तो आज़ादी के टाइम भी जिंदा थे, उसके काफी वर्षों के बाद ये संसार से गए हैं, इनको भी नहीं पढ़ाया गया। जो मर गए खप गए उनको भी नहीं पढ़ाया गया। काला पानी से 90% जो वापस ही नहीं आए, अरे उनकी लिस्ट कहीं तो होगी, ऐसा हो नहीं सकता ना हो। लेकिन किसी का नाम आज़ादी के बाद की किसी भी जनरेशन को, पीढ़ी को, बल्कि वो तो छोटे बाल से लेकर बूढ़े तक को सबको जानकारी मिलनी चाहिए थी कि इनके कारण देश को आज़ादी मिली है, परंतु इससे उनका एजेंडा गड़बड़ हो जाता। इनको तो ये प्रूव करना था कि आज़ादी कांग्रेस ने लेके दी है, नेहरू गांधी ने लेके दी है। मैं कल भी नेताजी सुभाष चंद्र बोस का उस आखिरी चोट का हवाला दे चुका हूं, बता चुका हूं। बहुत कुछ आजकल सामने आ रहा है, सोशल मीडिया में भी बहुत कुछ देखने को मिल रहा है। इन सब महान क्रांतिकारियों को श्रद्धांजलि देने का काम, स्मरण करने का काम इस चैनल के माध्यम से आज की जनरेशन को इनके नाम पहुंचाने का काम इस चैनल के माध्यम से मैं करने का प्रयास कर रहा हूं। अगर ये मेरा प्रयास आपको अच्छा लग रहा है तो मेरे इस चैनल को लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए और इसको शेयर करिए। नमस्कार, जय भारत, धन्यवाद।